Guys, welcome to Rabia skin care और मैं हूँ राबिया। और आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ एक बहुत ही ज़बरदस्त स्किन वाइटनिंग पैक। ये पैक हम बना रहे हैं Boiled Rice से। जैसे आपको पता है राइस एक बहुत ही सुपर्ब इंग्रेडिएंट है स्किन की वाइटनिंग के लिए। तो ये पैक आपके स्किन को कुछ शेड फेयर करने के लिए, प्लस इसमें और भी ऐसे बहुत सारे इंग्रेडिएंट्स हैं जो आपके स्किन से जो ब्लेमिशेस है उसको रिड्यूस करने में और आपकी स्किन को निखारने में बहुत ज़्यादा यूजफुल है। तो चलिए देखते हैं कि इसको बनाना कैसे है। लेकिन उससे पहले आपको पता है कि क्या करना है, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना है। अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो इसको लाइक भी करना है और इसे अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर भी करना है। इस छोटे से टिप्स के लिए बस लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब। चलिए शुरू करते हैं।
तो इसे बनाने के लिए आप एक से दो कप राइस यानी कि चावल को अच्छे से वॉश कर लीजिए। फिर नॉर्मली जितना चावल को बनाने के लिए आप जितना पानी इसमें ऐड करते हैं उससे दुगना या तिगुना अमाउंट ऑफ वाटर इसमें ऐड करके इसको बॉईल कर लीजिए। इस रेमेडी के लिए आपको अलग से ये चीज़ करने की ज़रूरत नहीं है। आपके घर में दिन में एक बार तो राइस बनती होगी, तो उसी वक्त उसमें डबल या ट्रिपल अमाउंट ऑफ पानी डाल के उसको पका लीजिए। कच्चा, कच्चा पक्का, अनकुक्ड, हाफ कुक्ड ऐसा कुछ भी नहीं रखना है। जैसे नॉर्मली राइस को हम पकाते हैं बिल्कुल वैसे ही इसको कुक करना है। जब आपका राइस अच्छे से बन जाएगा तो इसका एक्सेस वाटर को आप निकाल लीजिए, जिसको हम कांजी भी बोलते हैं। यही राइस वाटर हमको यूज़ करना है, तो इसको आप एक बाउल में कलेक्ट कर लीजिए। अब इसका पैक बनाने के लिए आप एक अलग बाउल में डेढ़ table spoon whole wheat flour यानी कि गेहूं का आटा लें। फिर इसमें एक टेबल स्पून कर्ड यानी कि दही ऐड करें। फिर जो हमने राइस वाटर लिया था इसमें से थ्री टेबल स्पून राइस का वाटर ऐड करें। जो भी बचा हुआ राइस का वाटर है उसको आप फ्रिज में दो से तीन दिन के लिए स्टोर करके रख सकते हो और उसको दो से तीन दिन तक यूज़ कर सकते हो। इसको अच्छे से मिक्स कर लीजिए और ये हो गया आपका skin whitening face pack ready. इसे अप्लाई करने से पहले आपको अपने फेस को अच्छे से वॉश कर लेना है और फिर इसे आप अपने फेस पे अप्लाई कर सकते हैं। चावल का आटा, गेहूं का आटा और दही, ये तीनों भी ऐसे इंग्रेडिएंट है जो स्किन की वाइटनिंग में, लाइटनिंग में बहुत ही ज़्यादा बेनिफिशियल है। उसके अलावा इसमें कुछ ऐसे इंग्रेडिएंट है जो एंटीऑक्सीडेंट का काम करते हैं। ये पैक आपकी स्किन से ऑयलीनेस को रिड्यूस करने के लिए, आपके स्किन के पोर्स को रिड्यूस करने के लिए, स्किन को टाइट करने के लिए ज़्यादा यूज़फुल है। न्यू सेल्स की ग्रोथ को बढ़ा के आपकी स्किन को और भी ज़्यादा यूथफुल बनाने के लिए, ब्लड सर्कुलेशन बढ़ा के आपकी स्किन को स्मूथ और ब्राइट भी बनाता है ये फेस पैक। इसे अप्लाई करने के बाद आप बीस मिनट के लिए वेट करें। बीस मिनट बाद आप अपने फेस पे इस पैक से अच्छे से मसाज करें। आप में से बहुत लोग मुझसे पूछते हैं कोई ऐसा फेस पैक जिसको आप डेली यूज़ कर सके। ये ऐसा फेस पैक है जिसको आप डेली यूज़ कर सकते हैं, एक दो बार में नहीं, लेकिन जैसे जैसे आप इसको यूज़ करते जाओगे आपकी स्किन में बहुत ज़्यादा इंप्रूवमेंट होता जाएगा। अच्छे से मसाज करने के बाद आप अपने फेस को वॉश कर लीजिए। एक या दो बार में नहीं, इसको आपको डेली यूज़ करते रहना है और इसको तब तक यूज़ करें जब तक आपको आपका मन चाहा रिजल्ट नहीं मिलता, आपका मन चाहा स्किन टोन या स्किन कॉम्प्लेक्शन आपको नहीं मिलता। तो ये था मेरा आज का वीडियो। अगर आपका वीडियो अच्छा लगा तो इसको लाइक ज़रूर करें और इसे अपने फ्रेंड्स के साथ भी ज़रूर शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना नहीं भूलें। मैं आपको मिलती हूँ मेरे अगले वीडियो में, तब तक के लिए bye bye and take care.